बारिस हो रहा है बहुत ही मज़ेदार बारिस हो रहा है बारिस जबी भी हो या ना हो मुझे ना स्याम होते ही कुछ ना कुछ अच्छा खाने का मन कर रहा है तो हर दिन कुछ ना कुछ अच्छा ही बन रहा है घर में आप लोग इंस्टाग्राम फेस्बूक में वकर फॉलो नहीं कर रहे हो तो जल्दी से फॉलो कर रहो बहां पर मैं आपडेट करती रहती हूं कि मैं क्या बनाती रहती हूं आजना मैं बहुत सारे वीडियो शुट की हूं मेरी जो फैसन चानल के लिए एक ब्राइडल की ट्वाला वीडियो शुट की हूं तो दो दो वीडियो आज सुट की हूं इतना इनर्जेटिक फिल की आप लोगों को थोड़ा सा प्राब्लम हो रहा होगा ना बारी सो रहा है लेकिन यहां पर बैट के बात करने से ही मुझे अच्छा लग रहा है अंदर जा के बात करने में मजा नहीं आ रहा है तो आज न क्या वनेगा हमारा डीनर में पता है सब्सक्राइब करो ताकि मुझे मोटिवेशन में आगे वीडियो बनाने के लिए तो मैं ना सोच रही थी राखी आ रहा है आगे आप लोगों का राखी का क्या प्लान है कौन कौन अपने भाई के पास रह रहा होगा उनका बहुत कुछ प्लान होगा लेकिन मैं तो इतना दूर में हूँ और लॉकडाउन के बज़े से घर भी नहीं जा पाई तो राखी के बाद ही सोच के बहुत ही मतलब अच्छा नहीं लग रहा है राखी जभी भी राखी के बारे में सोचती हूँ तो याद आ रहा है माईके का क्या करे वस सिच्विशन ही एस एस आप कि सब क लाओंगी बहुत ही अच्छा वाला वीडियो जो कि राखी प्लेट को के से सजाएंगे राखी में वेराइटी ऑफ मिठाई का आइटम वह भी लाओंगी लेकिन यह जो मिठाई आइटम वह ओडिया चैनल में आएगा तो इसलिए मैं सोची इसमें भी एक स्यार करती हूँ मेरा आज आप लोगों को दिखाऊंगी आटे से हम लोग गुलाब जमून बनाएंगे या आटे का कोई भी मिठाई बना सकते हूँ आप लोग बहुत ही यम्मी लगता है बिल्कुल पता भी नहीं चलता है कि आटे से बनाएं बहुत ही हल्दी वाला मिठाई तो आटे का ग आज हम लोग रात में करने वाले हैं ब्रेकफस्ट, मतलब क्या बता है, हम लोग सुबे जो ब्रेकफस्ट करते हैं आज रात में वो डिनर करेंगे, क्यूंकि हम लोगों को अचानक मन किया मेरे हजबेन को और मुझे, हमारे ओरी साता ना एक बहुत ही अच्छा, फेमस डिसव बहुत सारा आइटम लेकिन मैं उप्मा मतर की सबजी चट्नी बनाने वाली हूं जो तीनों का कंबिनेशन बरंपूर स्पेसली अगर आप ओडी सास कभी जाओगे तो पूछोगे बरंपर का उप्मा मतर की सबजी और चट्नी बहुत ही जादा फहमास है कर तो आज रात में बौ बनाने वाली हुं है तो उसका भी रैसीपों सायर करें कि अडिक कर तो रैसीपों का था या तो कभी शिचार करो मैं की прーン-ब भारिस अब पान्य क्वाणा बगेरा खाने का मन कर रहा है लेकिन हमारे रहाजेल का शिचरेसीन इतना बुरा यहां पर बिग बस्केट भी बंध है कुछ भी यहां पर डिलिवर नहीं हो रहा है और बेज़िटेबुल जो भी हम लोग सोसाइटी के सौप से ले आ रहे हैं वो तीन डवल प्राइस में मतलब त्रिपल प्राइस में लेकर आ रहे हैं वह भी पचा मतलब खरा हो गया होगा उसमें से आधा से ज्यादा बेज़िटेबुल तो हम लोग नहीं ला रहे हैं अभी ऐसे ही खा रहे हैं मटर चन्ने यह सब खा रहे हैं चलो अभी बनाते हैं मिठाई फिर हम लोग बात करेंगे यह कडाई में मिठा दी हूं कडाई गरम होने के बाद इसमें 1 टेबल इसमें घी में अच्छी तरीके से फ्राइ करना है बिल्कुल लोग फ्राइक में जब तक के अच्छा सा समेल ना आ जाए कुछ ताइम अच्छा वेन के बाद तक अच्छा सा समयल आ यह आएगा तब तक आपको प्राइख स्टेप में जाएंगे हम पर हाटे से समयल आना सुरू हो गया है तो इसे मैं अलग से एक प्लेट में निकाल दूँगी थंडा होने के लिए फिर और एक कड़ाई या कोई भी जगा ले किसमें की हम लोग सुगर सिरफ बनाएंगे मिधाय के लिए तो सुगर सिरफ के लिए यहां पे एक कप में हाफ आड़ करें हूँ में आड़ करें हूँ । 250 लेट अगर करताए देख पानी मेंगी पर आड़ करें दो अग्साल। पानी हो अग्साल स्गुकतां संसले गई ॐंट फूड़ करके अटा हिसोों, तो अगर। तो इसके लिकित वीर खोल, आपने के लिए हो कलर पोदर करने के लिए इसradas ऐसे ऑचा है, अभाब और पर उबाल चया, ऐसे अच्छा एज़ finerنे लिए तो यहां पर देखो हमारा जो सुगर सिरफ है बिल्कुल रेडी है और रेडी इसके ऊपर ना एक लेयर बन चुका है तो तब तक आपको फ्राइ करना है नेक्स्ट हम लोग जो आहटा को फ्राइ करके रखे थे इसमें में 3-4 cup आड की हूँ मिल्क पाउडर यह उप्सनाल है आप आड कर सकते हो नहीं भी आड करने से चलेगा लेकिन आड करने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है फिर इसमें 1-8 टीस्पून आफ बेकिंग पाउडर और 1-8 टीस्पून आफ बेकिंग सोडा आड की हूँ थोड़ा से अच्छा फुला देगा यह मिठाई को और फिर आप दूद देखे भी इसको डो तेयार कर सकते हो नहीं तो पानी भी आड करके कर सकते हो दूद देखके करने से और भी अच्छा लगता है लेकिन पानी में भी कोई बुरा नहीं लगता है इसे एक थोड़ा सा जितना हम आटा और पूरिया तलने के लिए जितना सौफ डो बनाते हैं इसे थोड़ा साफ्ट बनाना है मैं तो आपको आप पूर को पनाने के बाद इसे आप अपने मंद चाहाँ जो भी आपको पसंदे चैब को आप राउन बीडे सकते हो नहीं तो में जैसे दी हूं यहां पे थोड़ा सा लंबा-लंबा वही सब तो इसे में थोड़ा सा लंबा लंबा साइज का कर रहे हूं आपको जो भी पसंदे कर सकते हो इसमें टोटल हाप कप के आटे में में इसमें टोटल 5-6 वन जाएगा आपका गुलाव जमन तो उसी हिसाब से आपको उसी क्वांटिटी में बनाना ही इतना भी आपको चाहिए आट कर देना है हलका से थोड़ा सा ज्यादा ओड़ कर अजह अग्यादा ही एक अपको एक गलर गुल्डन आचाहे गुलाव जब उच्वेक का फोले नहीं तो कच्छा है जाए ऑचानी लगेगा और वीच वीच में आपको इसे इधर उधर करते रहना है जबते कि इसका अ मिठाई जो है फ्राय होके बिल्कुल कलर आ गया है और थोड़ा समय रहना क्राक आ गया इसमें क्राक आने से भी बहुत अच्छा लगता है क्योंकि उसके अंदर शुगर सिरफ अच्छे से बिगो जाता है बिल्कुल और सुगर सिरफ को भी थोड़ा सा और गरम कर देना है अ ग्यास का वग अभी अण है विडियम फ्लिम है तो सारे विछा से बढ़ नाओ तक ऑद इस मीडियम फ्लेम में और करने के बाद अठांस से साथ मीनित में विछा वैब करना आ heb उससे स्घिल में मिठाई को और जल्दी बन जाए और बहुत इच्छी तरीके से इसके अंदर सुगह सिर्फ आप्जर्व हो जाए जाए बिल्कुल आप्जर्व हो गया है और बिल्कुल सॉप बन चुका है तो अभी से सर्व कर लेते हैं कि यहां पर देखो काई कितना सॉप बना है बिल्कुल मतलब खाने के टाइम तो पता भी नहीं चलेगा कि आटे से बना है या किसी से बना है बहुत ही सॉफ्ट स्पॉंजी और इतना टेच्टी बना था कि आप लोग बना के खाओगी तभी बिलीब करोगे मेरे उपर तो बन कि खाओ और आखी में स्पेसर लिए अपने भाईया को खिलाओ और मेरे साथ अप जरूर एक्सपिरेंस सेयर करना मुझे बहुत अच्छा लगेगा थाने के बाद इतना एक्साइटेड होके मैं मिठाई लेके गई पतिदेब के पास और पतिदेब मिटिंग में थे तो मेर कि अच्छा आटे से बना हुआ मिठाई आप लोग ट्राई करना जरूर राखी में अपने भाईया के लिए और बताना आपके भाईया के क्या बोल रहे हैं यह मिठाई के बारे में मिज़ूर पता भी नहीं चलेगा कि यह आटे से बना हुआ है हमारे उडिचा में ना में चैनल में सेयर भी किरती शायद गोज्जा खीरो गोज्जा ऐसे भी बेसा ही लग रहा है बिल्कुल कि अधाय गंटा में आधा गंटा इसमें रखी हूं और भी थोड़ा से इसके अंदर जो सुगार सिरफ पे नहीं गया है तो आप एक घंटा के करीब रगद लो गर्म सुगार सिरफ पे तो बहुत अच्छा लगेगा कि अच्छा साथ का म करब खतम करके भगवान के पास दिया लगा के फिर से आगी हूं में मेरी कर्म भूमी में यानि की केचन में लोगों के कर्म भूमी तो पीचेनी होता है दिन वर्व जो भी काम करूंता हूं वो कर लेती हूं लगन देनर बनाने का मनी नहीं करता है प्र देले मंन मितावद कोई ख़ा णहीं नहीं नहीं पारे है आक है अप सब का पता ना कमेंट करिए, यह मैं तो बहुत ही मतलब कें लेती हूँ खाइह नहीं पाती है सिरpi मिठाई हम लोग खा लिये इ stimmt पांच यह छह बहना था इतना टेस्टी बना था अभी फाइनली बनाते ही हमारा ब्रिक्फट्ट बाला डी मतलब ख्रेक्फट्ट में खाने वाला चीज डीनर वे खा रहे हैं तो उसे आप लोग क्या बोलते हो मुझे बताना कमेंड करे क्यों हम लोग इसको उपमा बोलते है सूजी लोग जाब लोग और या सब्सक्रयूए करके का यहाँ मेगाए्ट। चली के ऊब करें मेया सब्सक्रक्राइण है पहले याफ लोगों के साथ हیک कर मुः है लेकिन यहां पर कुछ बेज़िटेबल उस नहीं कर रहे हूं से प्याज, टमाइडर, हरामिट, कुछ बेज़िटेबल हैं नहीं मरता है तो इसको अभी न ओयल में थोड़ा सा फ्राइ कर लेना है जबसे कि अच्छे से फ्राइ हो जाए उसके बाद हम लोग इतने सूजी या करी पता खता है लेकिन में और नहीं कि कि ओ आप उगए तो आरके टार कर सकते हो रात हो गया था में मेरी गार्डेन से लाना ही भूद ही और हम लोगों को ओडिया में बोलते हैं रात में ना फेड नए शल्फोड़ और से लगना नहीं चाहिए of इसे भी ही तो फूड़े तो थोड़ा थोड़ा करके पानी आर करके इसको मिक्स करते जाना है अगर एक बार पानी आर कर दोगे तो यह पानी पानी हो जाएगा विलकुल अच्छा ने लगेगा थोड़ा थोड़ा पानी में आर करते करते इससे मिक्स करते जा रहे हूं और यह थोड़े टाइम के प्याज को चब करके रखी ती उसे भी आट की थोड़े टाइम फ्राइब करेंगे अध्रगल सुनके पेस्ट आट करेंगे शुखे मसाले आट करेंगे और इसे तब तक फ्राइब करना है जब तक इसके ऊपर थोड़ा सा ओयल मतलब निकलने लगे मतलब अच्छे तरीके सिर जब तक फ्राइब करने के बाद इसमें हम लोग जो बॉयल करके आलू और मतल रखे इसे आट कर देना है और मिक्स कर देख थोड़ा सा हाइफ लेम में इसको बॉयल उबाल आने तक छोड़ देना है फिर रेडी हो जाता है हमारा मतलर की सबजीव और चाटनी ऐसा ही भी मे में बना के रखि हुई थी फ्रीज में लास्ट टाइम में मुंडाल का इदली बनाई थी उसका रेसी भी में बनाई नहीं थी कभी नेक्स टाइम बनाऊंगी तो आप लों को बताऊंगी और यहां पे देखो और मसाला टमाटर भी आड कर दी हूं नमक भी आड कर दी हूं करना है धक के अंध मसाला भी ना भी प्राइब तो अभी इसमेहां आड कर देंगे बॉयल किया गया रालू संआ कि आड आ अच्छी तरीके से और हाइफ्ले में अबाल दो तक छोड़ धना रेड रेडी हो जाएगा महारा मतर की सबजी अब लोग मतर के शब्सारी में कर औ क्षब्स करना है यह देखो हमारा मत्र की सबजी कैसे बनाते हैं उडिया में तो नियुँना कर दो करूंग वेजिटेबुल उक्ट्मा साइट कभी मैं सैयार की थी मेरे चघक फूर में और यह बादाम की चतनी और दीन चतनी कि यह में पहले से ही बनाई थे एक पर मुं-डा इडली वनाई थी परसो साइद बच के अधा तो फुरीज में रख दी थी तो ये तीनों खाएंगे हम लोग रिग्फुस बाला डीनर चलिए साब करकेट खाते हुआ जब करें रिग्फुस बाला डीनर तो इनका बहुं पर है वो कभी वह उन्हें बुलाती हुना खाने के लिए वो डीनर हो या रंच रों ब्रिक्फिस्ट हो वह हमेंसा अधा गंटा लेट में आते हैं मैं ऐसे अधा गंटा बेढ़ती हूं और यहां पर हमारा लाट अधा ला अधा गंटा में बेटने वाली हूं फिर वो आएंगी उनका काम खतन करके अधा गंटा में पचास वार में उनको बुलाओंगी कि आओ आओ खाना थंडा हो रहा है कभी तो जग्रा भी हो जाता है तो आप लोगों में से किन-किन का पती ऐसे करते मुझे बताना मेरे पती तो हमें ऐसा करते हैं मैं बिल्कुल हवी अवी जगी हो गे हूँ यह सारे चीजों से चैनलों अभी आधा गंडा बैटते हैं आते हैं फिर खाने के बाद हविशे करते हैं के लिए काम धंदा था नहीं नहीं इतना कैसे कीचेन भी तो क्लीन करना है नाइट का यह सबसे केच्छन करouse हैं आट है इस फिर टीकिलीए है जाने और किच्छन कमेंने taking काम है इस भ किना ग मैं सारे बरतन क्लीन क करणे हुआ जाने के पात कि colleg Core करूंगी और लास्ट में क्या करती हूं जूद कर दोड़ पीचन कीचें करा हुआ जो कि नुपने पाइप नहीं होता है, जू थे पाइप से कीचें करने के मुद्ट एूप से माखन लिए फूर निकाल के रोगए में घी बनाती पाइप गही दूद निकाल लोंगी दूद लेके जाओंगी और भीचेंगे लिए विए करेंके सुवा होगा तो लॉक्डाउं में ऐसे होता है और यहीं चल रहा है रूटीन तो चलो गाइज अभी जा रहे हूं में गुट नाइट बाइबाइट टेक यह